रादे रादे, सब्स्ट्राइब कीजिए पुनीता कुगर चानल को, बेल आइक अंद भाईए, काना जी की वीडियो की निटे भी शिट भाईए रादे रादे, सुनीता निटिंग में आपका बहुत बहुत स्वागत है, आज हम छे नंबर काना जी के लिए ड्रेस बनाने वाले रिकेस्टे वीडियो है, मेरे पास दो तिर रिकेस्ट आ चुकी है, कि निटिंग के अंदर में विब वाला जो है सूट बनाना सिखाऊं, तो मैंने चोटे काना जी का दो नंबर पितनी तीन नंबर का शब्र मैंने पहले डाला हुआ है, लेकिन फिभी मैं एंचे का रिकेस्ट पर, ये ड्रेस डार दीए, तो हम इसमें दो शेड ले रहे हैं, और एक से हम चोली बनाएंगे, तो हम इस कलर की चोली बना लेते हैं, और हमें चाहिए होगी सुई और उन काटने के लिए कट गए तो चली शुरू करते हैं तो यह छे नंबर कानजी के लिए हम बना रहे हैं तो इसके लिए हम जैसे कि हमने बताए फोर प्लाई की उन और 11 नंबर से हम बना रहे हैं तो इसमें हम 24 फंदे डालेंगे तो इस तरह के से सिंगल उन से हम 24 फंदे डालकर पहले तियार कर लेते हैं तो चलिए हमने 24 फंदे डाल लिए हैं इसमें हमने पहले भी छे नंबर कानजी के लिए जो है चोली बनाना सिखाया हुआ है आप वह भी बना सकते कोई भी तरीके कि आप चोली बना सकते हैं क्योंकि वह हमें वीवाले सूट के अंदर पहनाने के लिए चाहिए है तो हम इस त तो बिल्कुल सही आएगी आपकी यह देखिए हमने उल्टी उल्टी दो सिलाईया चोबिस फंदे में बना की तियार कर लिए है अब हम यहाँ पर थोड़ा सा पेपर पर बताएंगे असल में मैंने जाली वाली जो है छे नंबर की चोली नहीं बनाई है कभी बिना जाली के ब किसी में भी कहीं भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं दूसरी भी कर सकते हैं सनी दूसरी नहीं कर सकते तेकिन मैंने सुचा क्यों नहीं जाली वाली भी सिखा दी जाए तो यह 24 फंदे मैंने लिग दिए यह नेक है हमारा ठीक है यह हमारी बटन पट्टी है एक कोना यह हमारा एक तो इस एक एक फंद है हमारा तो इस एक फंदे के दोनों तरह पारी इस तरह के जाली ड़लेगी और हमारे फंद बढ़ेंगे बाजू में हमें कम चाहिए होते हैं फ्रंट में में एक एक फंदा फाल्ट उचेए होगा, तो हम क्या करेंगे, एक तो आप 24 फंदों को सीधा से यह तो बार्ट लिजिए, 6 इधा, 6 इधा, 6 इधा, 6 इधा यह मैं पहले भी बता चुकी हूँ, यहां पर भी चार फंदे हो जाएंगे, और पीछे से भी एक फंदा यहां ले लेंगे, क्योंकि हमें पीछे की बिज़े आगे एक एक फंदा चाहिए होता है, बटन पट्टी एक उपर एक आती है, तो यहां पर भी चार रहे गए, ठीक ह आती है, अगर आपको पट्टी बटन नहीं लगाना, प्रेस बटन नहीं लगाना, तो आप सीधा सा पीछे भी छे रख लीजिए, और आगे भी छे रख लीजिए, ऐसे भी कर सकते हैं, तीन इधर पीछे छे फंदे, आप ऐसे भी रख सकते हैं, तो बटन पट्टी बनाने अगर आपको एक प्रेस बटन लगाने तो आपको इस तरीके से बनाना पड़ेगा तो चलिए शुरू करते हैं बनाना तो हम यह वाला तरीका बताएंगे जिससे कि आप बटन लगा सकें तो यह तीन लिखा हमारा, तीन हमारे उल्टे-उल्टे फंदे चलेंगे जो के बटन पक्ठटी के तो पहला फंदा बिनबुना और तीन फंदे हम ने ले लिए, ठीक है? उल्टे-उल्टे, अब यहाँ पर हम सीधा उल्टा बनाएंगे एक सीधा लेंगे, तो उनको पीछे किया और एक फंदा हमने सीधा ले लिया अब यह आगया कोना हमारा, यहाँ पर डलेगी सोरी जाली, एक जो फंदा इसके दोनों तरफ जाली डलती है, तो यहाँ पर एक फंदा बना लिए यह टोटल चार हो गए, तो जाली डालने के लिए हमें उनको आगे करना पड़ेगा, और एक फंदा हम सीधा बना लेंगी, च एक फंदा बनने के बाद, पहले हमने तीन उल्टे बने, फिर एक सीधा, फिर उनको आगे किया, और एक फंदा सीधा बनाया, कोने वाला, फिर हम उनको आगे करेंगे, क्योंकि इस एक सीधे फंदे के दोनों तरफ आएगी जाली, और यह हमारे बाजू के चार फंदे, तो दूसरा कौना आ गया यहां पर भी सेम ऐसे करना है एक फंदा लेने पहले हमारा कौने वाला तो उससे पहले जाली डलेंगे आगे और एक सीधा फंदा बुन लेंगे फिर इस फंदे के बाद इधर बैक के चार फंदे तो इस एक के बाद दोनों तरफ जाली आ रही जैसे मैं ने बताया है तो फिर उनको आगे करेंगे और पीछे के चार फंदे बुन लेंगे एक दो तीन और यह चार फिर तीसरा कौना आ गया एक फंदा जो बनाना है फिर उनको आगे करके एक फंदा बना लेंगे सीधा और इसी सीधे फंदे के बाद दुबारे जाली डालनी है द एक दो, टीन, और ये चार, चोथा कौन आ गया, एक फंदा बनाना है सीधा, तो फिर उनको आगे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाकर हम फिर से उनको आगे करते हैं, और लास्ट के ये, एक सीधा और तीन उल्टी, एक सीधा, और ये दे कि 3 बज़ गए है हमारे आगे उनको क्या ये बटन पटी के उल्टे उल्टे फंदे चीक है और उल्टी सिलाई पूरी हमारे उल्टी बनेगी हर बार हमारे फंदे बढ़ जाएंगे अब हमारा यहां एक एक फंदा जाली वाला बढ़ गया है जो तो यहां पर हमारे 4 की बज़ए 6 फंदे हो जाएंगे तो उसी एक फंदे के दोनों तरफ आपको बार बार जाली डालनी पड़ेगी तो आपने अभी तो पहली लाइन में ऐसे बनाया दूसरी बार भी अगर आप गिनके बनायेंगे तो ठीक बनेगा अगर आप गिनके नहीं बनायेंगे तो थोड़ा स्क्योंकि शुरू में जाली दिखती ही नहीं असानी से यह देखिए अब उल्टी स्लाई पूरी उल्टी पहला फंदा बिना बुना लिया यह देखिए चार फंदे हमारे और यह जाली वाला फंदा हमारा बढ़ गया तो इसको भी हम इसी तरीके से बना लेगे यह एक फंदा हमारा जिसके दोनों तरफ हमारी जाली यह देखिए दूसरा जाली वाला फंदा तो यह पूरी स्लाई हम उल्टी उल्टी बना लेते हैं इह देखिए फिर से हम सीधी सिलाइप पर आए हैं तो यह हर सीधी सिलाइप जाली बार-बार डलेगी तो अभी तो देखिए ये देखिए लगसर वैसे दिख रही है ये देखिए लेकिन आप दूसरी बार भी गिन के बना लेंगे तो और अच्छे से आपको दिखाई देगी देखिए ये एक सीधा फंदार इसके दोनों तरफ जा लिए ये ये सीधा फंदार इसके दोनों इसे पहला बेना बना लिया और यह एक और यह दो एक है कि यह भुण है पहें कि twentтя अब हाप तो आप पहले प्वढ़ के साथ तो आप पीछे करेंगे पहला एक है भूरेंगे और दूसरा भी ऑफ सीधह ही बुलने के, जाली की मिझे से बढ़ गया, अज़ा है हमें एक से 2 सूह पंदे, तो च्रहीं पंदेग को आ लगरे देखेसे, तो फीर हमारी पंदा आगे कर लेना और यहाँ पर लेगी जाली जैसे हमें एक फंदा सीधा बुनेंगे आपको तुरंट उनको आगे ही करना है जब क्योंकि इस एक फंदे के दोनों तरफ जाली है अब यहाँ पर चार लिए थे हमने पहले अब यहाँ पर हमारा एक इधर बढ़ गया एक तो टोटल हो गए छे फंदे यह देखिए यह जाली वाला फंदा बढ़ गया तो यहाँ पर गिनके छे फंदे ले लेंगे एक दो तीन चार पांच और यह छे यह देखिए अलग से आपको दिखाई देगा यह फंदा अगर आपने फिर उनको आगे करना और यह सीधा दे यहाँ पर भी बढ़ गया यहाँ पर भी बढ़ गया तो सब जगह 6 हो गये तो इस तरीके साब पहले दो बार जिनके कर लेंगे 1 2 3 4 5 और यह 6 देखिए फिर एक सिंगल आगया उनको आगे किया सीधा फंदा लिया फिर उनको आगे किया और यह दूसरी बाजु के छे फंदे जिनको आता है वो तो असानी से बना लेंगे थोड़ा बिगनर होते हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा गिनकर ही बना लिए देखिए हमारे छे फंदे होगे फिर यह लग से आपको फिर दिखाई देने लग से अगर आप से लास्ट वाली एक फंदा उनको आगे किया दे दो और उनको आगे करके तीन उल्टे फंदे बटन पट्टी के उल्टी सिलाई पूरी उल्टी तो हर सीधी सिलाई पे हमारे ऐसी फंदे बढ़ेंगे तो यह देखिए फिर से हम सीधी साइट आगे है अलग से आपको यह देखिए यह देखिए एक सीधा फंदा और दोन त जैसे कि ये शुरू के 3 फंदे मैं आपको फिर से एक बार रेपीट कर आ रही हूं 3 फंदे हमारे बटन पट्टी में एक से अब हमारे 3 हो गए है पहले एक था फिर दो हो गए अब फिर एक जाली पढ़ गया तो 3 फंदे होगे सीधे एक दो और ये तीन ये देखे नीचे से अलग से दिख लिए जब ये लाइन आएगी आपकी दो बार आपने जैसे गिनके बना लिया जैसे आपको ये चेन स्टिच सीधी आएगी तुरंत आपको उनको आगे करना है और इस सीधे फंदे को बना लेना है सीधा ठीक है फिर उनको आगे करके यहां तक अगली जाली तक के सीधे फंदे तक आपको सीधे फंदे बनने बीच के बेलकुल जैसे छे थे अब ये आठ हो गए है तो इस तरीके से आपको देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ और ये आठ है देखे ये आगे फिर से फिर उनको आगे किया सीधा बनाया फिर उनको आगे किया और फिर से आठ फंदे और तीसरी बाद की बैक के भी आठ फंदे यहां पर भी आठ फंदे और यहां पर हमारे दो से तीन सीधे और तीन हमारे उल्टे फंदे इस परिके से आपका बनता जाएगा अलग से आपको दिखाई देजएगा कि हमारे फंदे बढ़ रहे हैं तो ऐसे बस आपको रिपीट करना है जब तक कि आपको चोड़ाई विगरा ठीक लगे कि हाँ हमारी काना जी को यह चोड़ाई आजएगी देखिए मैं अब गिन नी दही हूं ऐसे बनाती जारी इसी ते फंदे ठीक है ऐसे बेल लाई हमारे नीचे से चेन स्टिच उनको आग पर यहां पर बढ़ गया फंदा तो यह 3 फंदningar हमने सीधे बून ली है तो 4 हो गए ऐसी बस उल्टी से लाई पूरी उल्टी जो बाझू में अगली हमारे अब 10 हो चुके है आठ बनाई हमने फिर अब 10 हो गए फिर 12 और 12 ज़ंगे दो दो पनदे हमारे बढ़ते जाएंग तो यह देखे हमने इतना बना लिया है यह देखे अलग से आपको आप जाली वाली लाइन दिखरी होगी तो यहां से हमने जाली नीचे से गिनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे पर हमने फंदे बढ़ाएं तो यह 11 नमबर से बना रहे हैं जैसे कि हमारी 4 प्लाइ की उन है तो थोड़ा सा हमारा इतना खुला नहीं बनेगा अगर यही आप इतने पेच्छे पेड़ी इतना ही पर आप 10 नमबर से बनाते हैं थोड़ी सी मोटी उन लेते हैं तो आपका यह 7 नमबर काना जी को भी अराम से आ जएगा तो यह हम थोड़ा सा यह देखे हमारे इतने इतने फंदे हैं यहां पर बाजू के हमारे 16 फंदे बढ़ चुके हैं तो 16 फंदों में मैंने अभी 10 नंबर स्लाई से बनाया था पिंक कलर का ड्रेस काना जी का बहुत ही प्यारी फिटिंग आई मैंने काना जी को पहना कर पिक भ हमारी यह 11 नंबर से हम बना रहे हैं तो यह हमने 16 फंदे यहां पर कर लिए तो अगर आपको और लूज बनाना तो आप एक जाली और डाल सकते हैं तो यह देखे इतने ही हमारी काना जी की बाजू बनेगी 16 फंदों की 16 बैक में तो बिल्कुल ठीक है हमारा साइज तो यह पहले तीन फंदे हमारे उल्टे हैं अब हम आपको आइडिया कैसे लगे कि यह जैसे अब मैंने तीन फंदे की चोली होती है काना जी की धाई भी होती है तो यह हम देर दिंज के करीब बनाए हमने तो यह छे जाली है एक दो तीन चार पांच छे आप साथ भी डाल सकते हैं है सनिय अगर आपको लूज में बनाना है हम इतना ही बना रहे हैं तो यह देखिए अब पहले तीन फंदे उल्टे लेंगे तो कि दिए हमारी बेटन पट्टी यह देखिए आपको अलग से नजर आ रही होगी तो यहां पर प्रेस बेटन लगा सकते हैं अब यह सीधे फंदे हो गए हमारे एक एक से शुरू किया था हमारे यह दो तीन चार पांच छे और यह देखिए हमारा बढ़ावाए साथ यहां पर हमारे साथ फंदे बढ़ गए हैं यह देखिए अब आपको अच्छे से दिखाई दे रही होगी यह हमारी सीधी चेन स्टेच है जिसके एक फंदे के दोने हमार जाप पांच छे हैं सातमी बार हम फंदे बढ़ाएंगे तो हमें वैसे ही बनाना है इस थरह किसे उनको आगे करके यह यह सीधा फंदा बना लेंगे यह देखिए चेन स्टिच लगा यह तो इसमें हम बाजू थोड़ी सी लंबी बना लेंगे तो बाजू बाजू वाले फंदे को हम बुन लेते हैं यहां से यह आपको निशानी के तोर पर याद रहेगा कि यहां से हमारे इसके अंदर-अंदर की बाजू है तो यह देखे आठ फंदे सोला फंदे होगे हमारे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा और यह देखे, चेन स्टिच आगई, यह सोला तो इन सोला फंदों को हमने बुनना है बस और बाजू यहां से हमारी लेंध यह देखे, ऐसे पूरी हमने कितनी लेंध बनानी बाजू की, यह हमें अभी आपको इंच्ट्रेप से बताऊंगी तो इस सिरफ यह सोला फंदे हम बनेंगे, जिसमें कि हम एक एक फंदा घटाएंगे तो सोला में हम सिरफ दो बार फंदे घटाएंगे, एक इधर से एक इधर से और एक इधर से चार फंदे घटा लेंगे, इससे जादा हम फंदे नहीं घटाएंगे तो यह 16 फंदे बना ली हैं से हम इस तरीके से वापस हो गए हैं सिरफ हम यह बाज़ो बनानी है तो हम 4 सलाईय पहले बना लेंगे एक बना चुके हैं दूसरी बना रहे हैं पहले फंदा बिना बना लिया चार सलाईयों के बाद में हम फंदे एक एक फंदा घटाएंगे तो यह दूसरी सलाईय है तो सोला सलाईय हम चार बार बुन लेते हैं तो यह देखिए हमने चार सलाईय हैं बना लिए सीधी साइड आ गए हमने पहले एक सीधी बनाई फिरूल्टी सीह सीधी फिर उल्टी अछो और इसलाई है यहां पर हम दो का एक कर देंगे एक और यहief दो हुआ का एक और रह देंगे सोला फंदे थे तो चोदा फंदे रह जाएंगी देखिए हमने इन दो का इत कर दिया और ऐसी हम विवा के थे सब्सें पीछे कितरह से थे थे तो दोनों तरफ हमने एक एक फंदा गहाएं और फिरसे हम चार्च शीम बना लेंगे और हमारी बाद पूरी होएसं जाहेगी तो यह नो सिलाईयां हम बना चुके हैं हम इसकी तीन बना लेते हैं यहीं हमारी 13 सिलाइएं हो जाएंगी हमारी टोटल तो यह देखी 13 सिलाइएं हो गई है हमारी क्योंकि हमारी 4 प्लाइ की उने इसलिए हमारी सिलाइए थोड़ी जादा हो रही है यह हमारी अगर 3 प्लाइ की उन में होगी तो कम सिलाइएं होगी 10 नंबर से तो मैं पहले बना चुकी हूँ तो उसको भी आप देख सकते हैं तो दोनों साइस का बना लेना चाहिए हमें अब देखिए हमारी यहाँ पर उल्टी-उल्टी सलाई यहाँ पर हम बॉर्डर बनाएंगे और एक-एक फंदा घटा देंगे अब ज्यादा अच्छा फॉल्ट करना है तो आप चार सिलाईयों की बिज़ए आठी भी बना सकते हैं वह आपके उपर है आपको कितना बनाना है तो यह हमने लाष्ट के दो फंदे इस तरीके से घटा देने हैं और उल्टी सिलाई तो उल्टी बनेगी फिर उल्टी ऐसे हम तीन सिलाई उल्टी बनाते हैं फिर से सीधी सिलाई पर हम आएंगे तो उल्टी सिलाई में बंद कर देंगे तो यह देखिए उल्टी साइड आगे हैं यह हमारी चोथी सिलाई है उल्टी उल्टी तो इस पर हम बंद कर देंगे क्योंकि हमारी सीधी साइड दो लाईने आ गई है तो यहां से दो का एक इस तरीके से करके हम बंद कर देंगे एक हो गया दो का फिर सलाई में वापस फिर दो का एक फिर इस फंदे को सलाई में वापस फिर दो का एक इस तरीके से सारे फंदे बंद कर देते हैं लास्ट में एक फंदा रह गया तो हमने यहाँ पर इसको ऐसे निकाल देना है और यहाँ से थोड़ा सा धागा छोड़के जितने में बाजू सिल जाए हमारी यह ऐसे निकाल देना है तो यह देखिए हमारी बाजू बनके त्यार हो गई है तो यह देखिए हम नाप लेते हैं यहां से हम नाप लेते हैं यह देखिए सवा तीन इंच के करीब हमारी बाजू बनके ट्यार हो गई है अगर आपको लंबी लगे तो आप इस तरह के से फोल्ड भी कर सकते हैं लेकिन यह हमारी बाजू बिल्कुल सही आएगी क्योंकि यहां से आधा हिंच तो शोल्डर ही हो जाता है फिर उसके बाद हमारे कानजी की धाई हिंच की करीब बाजू है तो कड़े बड़े पेनाने हो तो आप इसको फोल्ड कर सकते हैं अब इतने ही बाजू हमें इधर वाली भी ऐसे ही सेम बना लेनी है तो यहां पर हम धागा लगाएंगे इस जगह पर यह जो सीधी हमारा फंदा है यहां से 16 फंदे बनाकर फिर इस बाजू बनाएंगे क्योंकि हमारा इस तरीके से सिलाई यहां पर आगी फिर यहां पर आएगी फिर यह बागी के फंदे हम बनेंगे इस तरीके से चलेगा तो यहां पर हम धागा लगा लेते हैं और दूसरी बाजू भी बना कर त्यार कर लेते हैं तो यह देखे हमने यहांपर डागा लगा लिया है इस तरहीं से और यहांसे इस बाजा के सारे यहां सीधे सीधे बना लेंगे मैजुक्ति यह कि क्योंकि हमारी अगर हम हम सीधे इस थर बाजा लेंगे तो एक सलाई हमारी यहांं कम हो जा जैते हैं क Bone幫 पूरी सिलाई बनाकर फिर बाजू किया है तो ऐसे हम यह पूरी सिलाई बनाकर अगली बाजू हम इसी तरीके से जैसे हमने गिन के बनाई है ऐसे बना लेंगे तो यह मैंने जाली वाली बनाई है आप बिना जाली की बनाना चाहते हैं तो देख सकते हैं और थ्री प्लाई और 10 नमबर पर मैंने बनाई हुई है तो आपके हाथ में आपको जैसे अच्छा लगे मेरे पास कमेंट आया था कि मैं जाली वाली भी बनाना सिखाऊं क्योंकि मैं जादा तर बिना जाली की क्योंकि जब मैं जाली वाली बनाती थी तो काफी कमेंट राते थे हैं, बिना जाली वाली बनाऊ, तो दोनों ही छीज़े हमने बना ली है कि अब हमने क्या करना है, यह सीधा फंदा जो नीचे से आ रहा है, इसको थो हमने सिलाई मेसे ले लेना इसको नहीं गिनना है, सिर्प बीच के여द में 16 फंदे हमने बनाने, हम और फिर हमने 13 सिलाइएं बनानी है और लाश्म बोटर पर फंदा घटाना है यह देखिए हमने पूरी बाज़ी इसी तरीके से बना लिए बंद कर दिया और यहां पर धागा लगा लिए क्योंकि यहां पर एक सिलाई कम है अब हमें इन सब को आपस में जोड़ना भी है तोल् जैसे बताएं यहां से जोड़ा था फिर यहां जोड़ा अब यहां जोड़ा है तो यह सारे फंदे बना लेते हैं लास्ट के जो हमारे उल्टे-उल्टे ही चलेंगे ठेन बहुत जादा हो रही है इसलिए काना जी को भी तो प्रोपर ड्रेस चाहिए इसलिए यह काफी रिक्वेस्ट ही सी तो मैंने सुझा क्यों नहीं बना ले नहीं देखिए अब हमारे यह दोनों बाजी होगी अब यह बीच के फंदे हमारे यह देखिए यहां पर हमारे 16 फंदे हैं और यह जो हमारे चेन स्टिच वाला यह भी इसमें हमारा फंदा एक-एक है और यहां पर भी एक-एक फंदा है तो हमें इनी फंदों को यह देखिए यहां पर यह दिखाई दे रहोगा आपको और यहां पर भी इन फंदों को हमने दो का एक करना है तो यह देख एक लास्ट में आ गय है यहम ने सारे फंदे बना लिए एक हमने फंदा यहां पर शोड़ दिया गया और हम फिर इसी तरीके से सारा प्वंदे उल्टे बनाने है उस बाजू तो में भी हमने इसी तरीके से करना है, एक इधर किनारे वाला और एक उधर किनारे वाला फंदा, यानि कि एक इधर का और एक इधर का दो का एक कर देना है, और पूरी सलाई उल्टी, फिर से हम सीधी उल्टी सलाई ये बनाएंगे, तो देखिए फिर से बाजू वाले फंद काना जी को कितने अच्छी लगती है आप उसी आप से बना सकते हैं मैं तीन इंच की पूरी चोली बना कर तियार करूंगी तो यह देखिए हमारे सारे फंदे हमने उतार लिए हैं और एक पर मैं आपको इंच टेप से नापके दिखा देती हूं देखिए 1.5 इंच की करीब ब दब जाएं तो इस जब से कम यह ज़ादा कर सकते हैं रहा किता भाजी बना सकते i9 की बना सकती हैं सात नंबर खाना जी में तीन कि ही बनती हैं हम थोड़ा poss Hail एस्ट्रा लेके चल रहे हैं तो यह देखिए हमन यहां के दस लाई यहां से देखिए यह देखिए UK बना लीव नेक्स है और यह देखै। ढाय इंच हमारी बनके तियार होगे आगर आपको इसके नीचे फ्रोग बनाना हैं तो आप ढाय इंच के बाद में कानजी के नीचे से करेंगे तो यह हम 3 इंच याने कि अब आधा इंच का हम बॉर्डर बना सकते हैं इस तरीके से यह देखी और इसको बंद कर सकते हैं तो हमारा 3 इंच का बन के त्यार हो जाएगा तो हम सीधी साइड आ गए हैं तो यहां से हम इसको उल्टी-उल्टी स्लाइएं बनाएंगे औ तुई हमारा कानर जी का कार्डिगन भी कह सकते हूँ आप इसको चोली भी कह सकते हो तो चोली यहा तक बनानी है और हम आधा इंच ओर बना रहे हैं तो अब हम उल्टी-उल्टी स्लाइओं का नीचे से बौडर बना कर बंद करेंगे तो ये जैसे हमारी तीन फंदों की यहांपर यह बोर्डर चल रहा है हम प्रेस बिटन लगा सकते हैं तो नीचे हम छे सिलाईएं बना लेते हैं यह छटी सिलाई पर हम इसको बंद करेंगे उल्टी-उल्टी सिलाई बनाने हैं दोनों तरफ से यह देखिए हमने तीन लाईने बना लिए छे सिलाईएं हमने उल्टी-उल्टी बनाई और इस तरह के से बंद कर दिया इस धागे को हम सुएं की सहता संदर से तिनिश कर देंगे और यह देखिए हमने यहां से जो धागा छोड़ा होता है इसमें हमने धागा डाला हुए और इस बाजु को इस तरीके से हम यहां से सिल देंगे और यह हमारी काना जी का कार्डिगन कह सकते हो आप और जैसे मैंने बताया कि चोली बनानी हो तो आप इसे नीचे से बंद नहीं करेंगे और वहीं से घेरा बनाना शुरू कर देंगे तो चोली थोड़ी सी छोटी बनेंगी तो इस तरीके से हम यहां से इसको सिल लेते हैं जो फंदा हम बिना बुना लेते हैं यह देखें एक चेनी तरकी और एकी तरकी इस तरीके से हमने सिल देना है तो इस तरीके से हम दोनों बाजू सिल देंगे और हमारा कार्डिगन बनके तियार हो जाएगा इसमें आप प्रेस बटन लगाना चाहिए लगा सकते हैं खोल के पहना चाहिए खोल के पहना सकते हैं यह देखिए हमारी तीन इंच की लंबी चोली कह सकते हैं से cardigan कह सकते हैं अगर आपको चोली चाहिए 6 नंबर की तो आप 5 इंच की बना के नीचे से घेरा बनाएंगे और यह देखिए हमारी बाजु भी 3 इंच की हमने बनाए अगर आपको लंभी लगे तो इसको फोल्ड कर सकते हो तो यह हमने cardigan बनाया काना जी का जो की वीप के नीचे वीव वाली जो ट्रेस यानि की पजामे के नीचे भी आप इसको पहना सकते तो आप कैसे भी इसको पहना सकते हैं हमने इसको कार्डिगन चोली सबका आपको आइडिया बता दिया है तो मुझे उमीद है आपको पसंद आयोगा पसंद आयोग और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद रादे रादे